अब यदि आपका मोबाइल खो जाता है या फिर गुम हो जाता है तो यहाँ पर संचार साथी पोर्टल को लॉन्च कर दिया गया है। संचार साथी पोर्टल का सबसे बड़ा बात यह है कि अब आप अपना मोबाइल को भी ब्लॉक अनब्लॉक कर सकते हैं। पहले यदि कोई व्यक्ति का मोबाइल खो जाता था या गुम हो जाता था तो वो पहले अपना सिम को ब्लॉक करता था, लेकिन अब जो है संचार साथी पोर्टल पे आप जाके अपना मोबाइल को भी ब्लॉक कर सकते हैं, उसको ट्रैक कर सकते हैं। साथ ही यदि वो खोया हुआ मोबाइल आपको पुनः मिल जाता है तो ऐसी स्थिति में उस मोबाइल को आप अनलॉक भी कर सकते हैं, यानी कि अनब्लॉक कर सकते हैं संचार साथी का पोर्टल से ही। तो यहाँ पे बहुत अच्छा सुविधा है और आप इसे घर बैठे ही कर सकते हैं। संचार साथी पोर्टल का कैसे यूज करेंगे और यहाँ पे आपको कौन-कौन सा बात को ध्यान में रखना होगा यदि आपका मोबाइल खो जाता है तो उसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग प्रैक्टिकल समझेंगे। तो हम लोग चलेंगे संचार साथी का Website पे और वहाँ आपको हम स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो यहाँ से जो है संचार साथी का Website से और भी कई तरह के लाभ हैं जो हम आपको संचार साथी का Website पे जाने के बाद ही बताएंगे। तो चलिए चलते हैं हम लोग संचार साथी का Website पे। तो यहाँ पे देखिए संचार साथी का Website पे हम आ चुके हैं। संचार साथी का Website पे आने के लिए आपको सबसे पहले ये URL टाइप करना होगा, Sanchar Saathi dot G O V dot in. तो आप ये जो है सरकारी Website पे आ जाएंगे। उसके बाद आपको करना है स्क्रॉल डाउन, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि दो ऑप्शन है, एक है block your lost stolen phone. तो यहाँ से आप मोबाइल को जो है ब्लॉक अनब्लॉक कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है यहाँ पर आप ये जान सकते हैं कि आपके नाम से कितना सिम चल रहा है। यदि कोई व्यक्ति आपके नाम से कोई फर्जी सिम चला रहा है तो उसको आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा नंबर चला रहा है। तो चलिए वो देखने के लिए सबसे पहले ये वाला बटन पे हम क्लिक करते हैं। तो ये बटन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा। तो देखिए नया पेज ओपन हो गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे 10 डिजिट का अपना मोबाइल नंबर डालना है। ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डाल के वैलिडेट कैप्चा पे क्लिक करना है। जैसे आप वैलिडेट कैप्चा पे क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर पे OTP चल जाएगा। तो OTP आ जाने के बाद ये OTP इसमें डाल देना है। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए इतना चीज़ हम फटाफट करते हैं। तो देखिए लॉगिन करने के बाद जो है यहाँ पे तीन मोबाइल नंबर दिखाया गया है जो कि मेरे नाम से शो कर रहा है। ये तीनों मोबाइल नंबर है और आपको बता दें ये तीनों नंबर मेरा ही है, खुद का ही है। और ये तीनों नंबर अभी वर्तमान में एक्टिव भी है और हम ही यूज ये तीनों का कर रहे हैं। यदि मान लीजिए आपका कोई अलग नंबर आता है जिसका आप यूज नहीं कर रहे हैं, कोई दूसरा व्यक्ति जो है कोई फर्जी तरीका से आपसे निकलवा लिया है, तो ऐसी स्थिति में ये जो चेकबॉक्स देख रहे हैं इसमें आपको टिक करना है सबसे पहले ये नंबर को रिपोर्ट करने के लिए। और उसके बाद जो है यहाँ पे करना ये वाला बटन पे क्लिक कर देना है नोट माय नंबर, ठीक है। तो यहाँ से आप इसे रिपोर्ट भी कर सकते हैं। नोट माय नंबर पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे ये बटन पे रिपोर्ट वाला बटन पे क्लिक करना है, तो ये रिपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो है आप देख लीजिए कि कैसे जो है यदि कोई नंबर एक्स्ट्रा है तो उसको आप बंद कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए हम चलते हैं इस Website का होम पेज पे। तो यहाँ पे देखिए संचार साथी का होम पेज पे हम आ गए हैं। अब यहाँ से हम लोग बात करेंगे कि यदि आपका कोई मोबाइल खो जाता है तो उसको आप ब्लॉक कैसे कर सकते हैं। ब्लॉक करने के लिए Website पे सबसे नीचे आना है स्क्रॉल डाउन करके, और ये जो देख रहे हैं ये वाला बटन ब्लॉक वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैंने इस पर क्लिक किया।
तो क्लिक करने के बाद जो है दूसरा पेज ओपन होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको तीन बटन दिख रहा है, ठीक है। एक है ब्लॉक करने के लिए, यहाँ से आप ब्लॉक कर सकते हैं, यहाँ से अनब्लॉक कर सकते हैं, और यहाँ से है चेक रिक्वेस्ट स्टेटस, तो यहाँ से स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ब्लॉक करेंगे, तो ब्लॉक वाला बटन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं चोरी हुए मोबाइल को ब्लॉक करने के लिए अनुरोध। तो यहाँ पे आपको क्या क्या डालना है वो देखिए। सबसे पहले आपको मोबाइल का जानकारी डालना है, ठीक है, यानी डिवाइस का इन्फॉर्मेशन। तो आजकल जानते हैं कि एंड्रॉयड मोबाइल जो है उसमें दो सिम लगता है। तो सबसे पहले आपको सिम वन का जो है नंबर यहाँ पे डाल देना है। सिम टू यदि आपका मोबाइल में नहीं था तो इसको आप छोड़ सकते हैं, यदि सिम टू भी था तो इसमें आपको सिम टू का नंबर डायल करना होगा। उसके बाद मोबाइल का ई एम आई यहाँ पे लिखना होगा और दूसरा ई एम आई यहाँ पे लिखना होगा। यदि आपके पास मोबाइल है तो आप उसका ई एम आई जो है निकाल के आराम से रख सकते हैं, ताकि बाद में जो है आपको उसका आवश्यकता यहाँ पे पड़ सकता है। उसके बाद डिवाइस का ब्रांड है, आप कौन मोबाइल था आपके पास वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कौन ब्रांड का मोबाइल था, ठीक है। तो देख रहे हैं काफ़ी सारा ब्रांड आ रहा है। उसके बाद डिवाइस का जो है मॉडल और यहाँ पे अपलोड मोबाइल परचेज इनवॉइस, आप जो मोबाइल खरीदे थे उसका इनवॉइस यानी कि रिसीविंग जो है यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड करना होगा। उसके बाद जो है मोबाइल कहाँ खोया था वो जगह का आपको यहाँ पे नाम डालना है, किस डेट में खोया था वो यहाँ पे आप डेट चूज कर देंगे, स्टेट चूज कर देंगे, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पे पुलिस स्टेशन है। साथ ही साथ आपको बता दें जब भी मोबाइल आपका खोता है तो पुलिस एफ आई आर करना वहाँ पे ज़रूरत है, ठीक है। ये मैंडेटरी है कि आप पुलिस एफ आई आर करना ही होगा। तो आप जो एफ आई आर करेंगे तो वो यहाँ पे F I R number, complaint number डाल देंगे और वो उसका जो है पी डी एफ यहाँ पे अपलोड कर देंगे, ठीक है, चूज फाइल पे क्लिक करके। उसके बाद आना है नीचे, यहाँ पे ओनर का नेम है, जिसके नाम से मोबाइल था उसका, यदि आपका खुद का मोबाइल था आप ही के नाम से तो आप अपना यहाँ पे नाम डालेंगे, यहाँ पे एड्रेस डालेंगे और यहाँ पे कोई एक जो है आपको आई कार्ड अपलोड करना होगा। जैसे देखिए वोटर कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस काफ़ी सारा है, आधार कार्ड भी है। तो जो भी आप अपलोड करना चाहते हैं वो यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके उसे आप अपलोड कर देंगे। उसके बाद आइडेंटिटी नंबर, जैसे पैन कार्ड आप अपलोड कर रहे हैं यहाँ पे तो पैन कार्ड का नंबर यहाँ पे डालना है। यदि आधार कार्ड कर रहे हैं तो आधार कार्ड का नंबर डालेंगे। उसके बाद ईमेल आईडी डालेंगे। उसके बाद ये कैप्चा का है वो इस बॉक्स में डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे नंबर देके गेट ओ टी पी पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। गेट ओ टी पी क्लिक करेंगे तो यहाँ एक बॉक्स खुलेगा, उसमें आप अपना ओ टी पी डाल देंगे। उसके बाद इस वाले बॉक्स में टिक करके यहाँ पे सबमिट कर देंगे तो ये सबमिट हो जाएगा, ठीक है। और सबमिट होने के बाद जो है आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, तो वो रेफरेंस नंबर को आपको संभाल के रखना है, ठीक है। और आपका ये जो यहाँ पे कंप्लेन हुआ है, ठीक है, रिक्वेस्ट जो आप डाले हैं उस पर क्या कार्रवाई हुआ है वो जानने के लिए ये वाला बटन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए इस पर हम क्लिक करके देख लेते हैं। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको जैसे आप फाइनल करेंगे ये सबमिशन कंप्लेन दर्ज करेंगे तो आपको रिक्वेस्ट आईडी मिलेगा, वो यहाँ पर डाल के सबमिट करेंगे तो आपका स्टेटस यहाँ पे शो कर जाएगा, ठीक है। उसके बाद यदि आपका मोबाइल कभी मिल जाता है, जैसे कोई मोबाइल कहीं गुम हुआ वो मिल गया, तो आपने जो यहाँ से ब्लॉक किया तो उसे अनब्लॉक भी कर सकते हो। अनब्लॉक करने के लिए इस वाले बटन पर क्लिक करना होगा, अनब्लॉक वाला पे।
और यहाँ पे सबसे पहले रिक्वेस्ट आईडी डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा, रीजन आपको देना होगा कि आप जो है अनब्लॉक क्यों कर रहे हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारा है, ठीक है, आप आपके अकॉर्डिंग जो भी लागू हो उसको आप चूज कर देंगे। ये कैप्चा कोड है, इस बॉक्स में फिल कर देंगे। उसके बाद जो है मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी इसमें डाल के नीचे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो ये जो है आपका मोबाइल सफलतापूर्वक अनब्लॉक हो जाएगा।